हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good evening to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे 4 June 2022 के बहुत इंपॉर्टेंट current affairs. आप यहाँ पे दो बेस्ट इमेजेस देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो ज़रूर देखना है। लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों तीन सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल current affairs होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको दो पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल current affairs की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें चार तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग-अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल current affairs है जिसमें आपको थ्योरेटिकल current affairs मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी current affairs डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट हंड्रेड current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट current affairs होंगे, उसमें हंड्रेड current affairs जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में current affairs को रिवाइज करने के लिए दो लाइन में, तीन लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज current affairs. हम 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग-अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको तीन अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड डिटेल current affairs, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकोनॉमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी current affairs अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो थर्टीएथ ऑफ मे को है, तो उनतीस मई तक जितना भी current affairs हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको दो चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का current affairs भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग-अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें, उसके बाद जो है वो आप टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ए एस एच वन जीरो का।
लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं 4 जून 2022 का current affairs. लेकिन उससे पहले यार सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जितने भी वीडियो को देख रहे हैं वो सब लाइक करें वीडियो को, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, who received the Companion of Honors for the services to literature under the Queen's Birthday Honors List of 2022? देखो इस क्वेश्चन में दो चीजें हैं, एक तो क्वींस बर्थडे ऑनर्स लिस्ट 2022 क्या है और इसमें Companion of the Honour to the services to literature ये किसको दिया गया है, क्योंकि लिटरेचर की बात करें सारी पर्सनैलिटी लिटरेचर से रिलेटेड है, लेकिन ये अवार्ड या इस लिस्ट के अंदर नाम जो है वो सलमान रश्दी का है, स्पेशली लिटरेचर कैटेगरी के अंदर। तो याद रखना है इनका पूरा नाम है सर अहमद सलमान रश्दी जी, जो कि एक बहुत ही फेमस ऑथर हैं, केवल 74 ईयर्स ओल्ड हैं, इंडियन बॉर्न ब्रिटिश नॉवलिस्ट इनको कहा जाता है। 1981 में इनकी एक नॉवल आई थी बहुत ही फेमस, मिडनाइट चिल्ड्रन, इसके लिए इनको जो है वो बुकर प्राइज दिया गया था और इनको सम्मानित किया गया है क्वींस बर्थडे ऑनर लिस्ट 2022 में। स्पेशली आप कह सकते हो इस लिस्ट के अंदर 40 लोगों को सम्मानित किया गया है जो कि इंडियन ओरिजिन से बिलोंग करते हैं। और ये कंपेनियन ऑफ ऑनर जो है वो एक स्पेशल अवार्ड है जो कि लोगों को दिया जाता है जिनका कंट्रीब्यूशन आर्ट्स में, साइंस में, मेडिसिन में या गवर्नमेंट के किसी काम में या आप कह सकते हो लोगों की लाइफ को बेहतर करने में इनका रोल है और काफ़ी लंबे समय से ये इसी काम को करते आ रहे हैं। और आपने याद रखना है कि कंपेनियन ऑफ ऑनर जो है वो एक तरह का क्लब मेंबरशिप है जो कि एक समय पे सिर्फ पैंसठ लोगों को ही दी जा सकती है। और जो अहमद सलमान रश्दी हैं, सबको पता है कि इंडिया में इनका जन्म हुआ है, बॉम्बे में इनका जन्म हुआ है और एक बहुत ही फेमस जो है वो स्टोरी टेलर हैं, बहुत ही अच्छी जो है वो कहानियाँ लिखते हैं। और ख़ास में अगर आप देखोगे इंसानियत के तौर पे भी इनको जो है वो अलग अलग तरह से जाना जाता है, क्योंकि ह्यूमैनिटी के लिए, लोगों के लिए बहुत अलग अलग तरह के काम करते हैं। अभी तक ये फोर्टीन नॉवेल्स लिख चुके हैं, जिसमें से एक मैं पहले ही बता चुका हूँ मिडनाइट चिल्ड्रन, ये इनकी ऐसी नॉवल थी जिनको बुकर प्राइज जो है वो दिया गया था। अदरवाइज इन्होंने और भी बहुत सी बुक्स लिखी हैं, जैसे कि गोल्डन हाउस जो है वो इन्होंने बुक लिखी है, एक इन्होंने लिखी थी two years eight months and twenty eight nights, ये भी बुक जो है बहुत ही फेमस थी। और भी कई फेमस बुक्स जो हैं वो इन्होंने लिखी हैं। लेकिन साथ ही साथ आपने दोस्तों याद रखना है क्वींस बर्थडे ऑनर लिस्ट जो है वो हर साल प्रकाशित की जाती है। ये जून के महीने में प्रकाशित की जाती है क्योंकि ऑफिशियली जो क्वीन एलिजाबेथ का बर्थडे है वो जून के महीने में आता है, इसलिए इसको क्वींस ऑफिशियल बर्थडे लिस्ट भी कहा जाता है। और 2022 में उन लोगों को ऑनर जो है वो दिया गया, उन लोगों को सम्मानित किया गया है जिन्होंने पूरे साल के अंदर बहुत समय पहले से जो है वो लोगों के लिए काम अलग अलग किए हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम जो है वो लोगों के लिए किए हैं। और ये एक तरह से प्लेटिनम जुबली भी है, क्योंकि सत्तर साल पहले जो है वो क्वीन एलिजाबेथ टू ने जो है वो गद्दी संभाली थी ब्रिटेन की, तो सत्तर साल हो चुके हैं, 1952 में उन्होंने गद्दी को संभाला था, तो ये भी ओकेजन जो है वो इसी टाइम पीरियड पे सेलिब्रेट जो है वो किया गया है। तो आपने पूरा नाम जो है वो यहाँ पे याद रखना है, सर अहमद सलमान रश्दी को क्वींस बर्थडे ऑनर लिस्ट के अंदर सम्मानित किया गया। टोटल चालीस लोगों की लिस्ट है, लेकिन उसमें टॉप पे किसका नाम है, सर अहमद सलमान रश्दी का है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। कौन सी यूनिवर्सिटी इंडिया में से द अवार्ड्स एशिया 2022 में आगे आई है और कैटेगरी है outstanding sport for the students category. तो आपने दोस्तों इसमें दो तीन चीज़ें जो है वो खास तौर से याद रखनी है। एक तो ये है Times Higher Education Awards Asia ranking, Asia के इंस्टीट्यूशंस को, यूनिवर्सिटीज़ को रैंक किया गया है, और कैटेगरी है outstanding sport for the students category. और अगर केवल इंडिया की बात हो रही है तो इसमें टॉप किया इस कैटेगरी के अंदर शूलिनी यूनिवर्सिटी ने। और ये कौन सी स्टेट में दोस्तों, ये सोलन एरिया के अंदर है और स्टेट है हिमाचल प्रदेश। और पूरा नाम है इस यूनिवर्सिटी का Shoolini University of Biotechnology and Management, और सोलन हिमाचल प्रदेश के अंदर ये स्थित है और इसको रिकमेंड किया गया outstanding sport for the students category के अंदर, और ये रैंकिंग है Times Higher Education Asia Awards 2022 की। लेकिन अगर आप पूरे वर्ल्ड में इनका रैंक देखोगे तो सेकंड है पूरे वर्ल्ड में, मतलब मैं सिर्फ एशिया की यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो उसमें सेकंड रैंक है, लेकिन अगर इंडिया में देखोगे तो पहला रैंक है शूलिनी का। अदरवाइज पूरे एशिया में टेलर यूनिवर्सिटी जो है वो पहले स्थान पे, जो कि मलेशिया में स्थित है, इसी सेम कैटेगरी के अंदर। और अगर आप देखोगे इसमें बहुत सी कैटेगरीज हैं, क्योंकि दस कैटेगरीज हैं, लेकिन आपने तीन याद रखनी है। एक तो मैं बता चुका हूं, एक कैटेगरीज है Times Higher Education Data Point Research Improvement Award, और इसके अंदर सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी ने इंडिया से टॉप किया है, जो कि पुणे महाराष्ट्र में स्थित है। और ऐसे ही एक कैटेगरी है student recruitment campaign of the year, और इसके अंदर एमिटी यूनिवर्सिटी ने जो है वो टॉप किया है। और आपको पता होना चाहिए कि एमिटी यूनिवर्सिटी इंडिया की ऐसी पहली यूनिवर्सिटी है जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की तरफ से रिकॉग्नाइज की गई है कि आप ऑनलाइन डिग्रीज जो है वो दे सकते हैं, डिप्लोमा कोर्सेज स्टार्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन सर्टिफिकेशन प्रोग्राम जो है वो ऑनलाइन स्टार्ट कर सकते हैं। ये भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। और शूलिनी यूनिवर्सिटी अपने आप में इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कैटेगरी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी स्थापना जो है वो दो हज़ार नौ में की गई थी। इसके बाद इसको यूजीसी की तरफ से जो है वो ग्रांट प्रोवाइड की गई, इसको मतलब पूरा यूनिवर्सिटी का स्टेटस जो है वो दिया गया यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन की तरफ से। लेकिन आपने याद रखना है ये Times Higher Education Asia Award दो हज़ार बाईस की हम बात कर रहे हैं।
और ये हायर एजुकेशन के अंदर अगर किसी इंस्टीट्यूशन ने बहुत ही अच्छे से काम किया है उसके अंदर जो है वो ये रैंकिंग की जाती है। इसमें टोटल 10 कैटेगरीज हैं, लेकिन हमने तीन को खास तौर से याद रखना है क्योंकि तीन कैटेगरीज ऐसी हैं जिसमें इंडिया की यूनिवर्सिटीज़ को आंका गया है। और अगर आपको पूछा जाए पूरे वर्ल्ड में तो पूरे एशिया में इसके अंदर, इस लिस्ट के अंदर तो टेलर यूनिवर्सिटी जो है वो टॉप पे है। लेकिन ये अवार्ड को Oscar of the higher education भी कहा जाता है क्योंकि ये सिर्फ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को रिकॉग्नाइज करता है, खास करके इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जो यूनिवर्सिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हैं और उन कोर्सेज की इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ज़्यादा वैल्यू है और उन्होंने बहुत अच्छे लेवल पे इन कोर्सेज को ऊपर उठाया है और लीडरशिप जो है वो आगे लेके आए हैं, अलग अलग कैटेगरी के बच्चों को जो है वो आगे लेके आए हैं, तो ये अवार्ड दिए जाते हैं। याद रखना है Times higher education Asia awards 2022। इसी के साथ आते हैं हम अगला सेक्शन जो कि है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन। लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो पहला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन में, who is appointed as the managing director and CEO of Union Bank of India. तो दोस्तों याद रखना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी महिला को इस बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ लगाया गया है और ये महिला है ए मैनीमेखलाई। तो याद रखना है आंसर क्या होगा, बी होगा। तो रिसेंटली बैंक बोर्ड ब्यूरो जो कि एक ऑटोनॉमस बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उन्होंने कुछ मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ के नाम जो है वो रिकमेंड किए हैं, खास करके तीन बैंक्स के लिए आपने याद रखना है। एक तो दोस्तों यूनियन बैंक ऑफ इंडिया जिसकी हम अभी बात करके हटे हैं, एक इंडियन ओवरसीज बैंक है और एक पंजाब एंड सिंध बैंक है। तो ये तीनों बैंक्स के लिए स्पेशली इन्होंने जो है वो नाम रिकमेंड किए हैं as a managing director and CEO. तो आपको यहाँ से यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का तो क्लियर हो गया कि ए मैनीमेखलाई हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं मैनीमेखलाई का चेहरा। लेकिन साथ में दो आपने और याद रखने, पंजाब एंड सिंध बैंक के स्वरूप कुमार साहा जी को अपॉइंट किया गया है और अजय कुमार श्रीवास्तवा जी को अपॉइंट किया गया है इंडियन ओवरसीज बैंक। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं अजय कुमार श्रीवास्तवा जी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जो इंडियन ओवरसीज बैंक में थे, उनको जो है अब एमडी और सीईओ बना दिया गया है इंडियन ओवरसीज बैंक का। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इंडियन ओवरसीज बैंक के इससे पहले जो है वो मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन थे, वो थे दोस्तों पार्था प्रीतम सेन गुप्ता जी। तो ये भी आपको पूछा जा सकता है। इसी तरह से स्वरूप कुमार साहा जी को मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बना दिया गया पंजाब एंड सिंध बैंक का। इससे पहले जो पोजीशन थी एस कृष्णन की, ये भी आपने याद रखना है। तो पुराने भी साथ में आपने याद रखने हैं ताकि आपको ये पता लग सके। और इसी तरह से इंडियन ओवरसीज बैंक के बारे में हम बात कर चुके हैं, पंजाब एंड सिंध बैंक के बारे में बात कर चुके हैं, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के भी आप पुराने याद रखें, इनके पास थे राज किरण राय जी। राज किरण राय जी मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ थे, लेकिन इनका टाइम पीरियड मई 2022 में पूरा हो चुका है। अब ए मैनीमेखलाई जो है वो नई मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ रहेंगी, लेकिन याद रखना है ये ऐसी पहली महिला है जिनको मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बनाया गया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। मैं दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं, अजय कुमार श्रीवास्तवा जी अजय कुमार श्रीवास्तव जी को अपॉइंट किया गया है managing director and CEO Indian Overseas Bank का। ए मैनीमेकलाई यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की। स्वरूप कुमार साहा को अपॉइंट किया गया है मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ पंजाब एंड सिंध बैंक का। और भानु प्रताप शर्मा का नाम यहाँ पे आ रहा है तो आपने याद रखना है बैंक बोर्ड ब्यूरो की जो हम बात कर रहे हैं उसके चेयरमैन कौन है? भानु प्रताप शर्मा जी हैं। और बैंक बोर्ड ब्यूरो की शुरुआत 2016 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Who became the first active National Basketball Association player to become the billionaire according to the Forbes estimation? और यहाँ पे एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्टिव प्लेयर की बात करें। एक्टिव का मतलब वो अभी भी जो है वो इस गेम को खेल रहे हैं, अभी रिटायर नहीं हुए हैं। और ऐसे बास्केटबॉल के पहले प्लेयर बने हैं लेब्रॉन जेम्स सीनियर। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। और ये एक फोर्ब्स का एस्टिमेशन है कि लेब्रॉन जेम्स सीनियर जो कि अमेरिकन प्रोफेशनल बास्केटबॉल प्लेयर हैं और लॉस एंजल्स लेकर्स टीम को नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन की तरफ से जो है वहां से खेलते भी हैं और ऐसे पहले प्लेयर एक्टिव बन चुके हैं जिनकी नेटवर्थ जो है वो वन बिलियन डॉलर जो है वो हो चुकी है। तो इसीलिए आपने याद रखना है लेब्रॉन जेम्स, जिनको किंग जेम्स भी कहा जाता है, ऐसे पहले प्लेयर हैं नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के जो कि बिलियनियर हैं, एक्टिव हैं, क्योंकि ये अभी भी जो हैं वो गेम खेलते हैं। और ये कौन सी टीम को रिप्रेजेंट करते हैं? लॉस एंजल्स लेकर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये चार नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन चैंपियनशिप जीत चुके हैं और साथ में एनबीए मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड भी चार बार जो है वो जीत चुके हैं। और इसी के साथ ये ऑल स्टार गेम के अंदर जो है वो 18 बार जो है वो सिलेक्ट हो चुके हैं। एनबीए की एक ऑल स्टार गेम लिस्ट होती है, उसमें 18 बार लगातार सिलेक्ट हो चुके हैं। लेकिन इससे पहले ये रिकॉर्ड जो है वो माइकल जॉर्डन के नाम से था। जॉर्डन जो है वो ऐसे पहले एनबीए के प्लेयर थे जो कि बिलियनियर बने थे 2014 में, लेकिन दोस्तों वो रिटायर्ड प्लेयर थे। अपनी रिटायरमेंट के 11 साल के बाद जो है वो उन्होंने ये जो टैग है वो हासिल किया था। लेकिन ये एक्टिव प्लेयर्स की लिस्ट की हम बात कर रहे हैं और कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? लेब्रॉन जेम्स यूएसए से बिलोंग करते हैं। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने किसी बंदे को अपॉइंट किया, एक सेलिब्रिटी को अपॉइंट किया है किसी स्टेट में इलेक्शन को प्रमोट करने के लिए, इलेक्टोरल प्रोसेस को प्रमोट करने के लिए, यूथ को प्रमोट करने के लिए कि आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम वोटिंग के अंदर पार्टिसिपेट करें। तो दो चीज़ें बतानी है, एक तो उस सेलिब्रिटी का नाम बताना है और एक वो जगह या उस स्टेट और यूनियन टेरिटरी का नाम बताना है। और जे हैं दोस्तों जश दुल जी, बहुत ही फेमस क्रिकेटर हैं और साथ में national capital territory of Delhi के लिए इनको अपॉइंट किया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप जश दुल का चेहरा आपको दिख रहा है और एक ट्रॉफी उठाते हुए, क्योंकि अंडर 19 टीम जो वर्ल्ड कप विनिंग टीम है मेंस की, उसके कैप्टन जो हैं वो जश दुल ही हैं दोस्तों। तो आपने याद रखना है वो कॉलेज लेवल पे वोटर अवेयरनेस इवेंट्स को आगे बढ़ाएंगे, और जश दुल जो है वो यंगस्टर्स को एजुकेट करेंगे, मोटिवेट करेंगे कि इलेक्टोरल रोल में मैक्सिमम टू मैक्सिमम पार्टिसिपेशन की जा सके। और जश दुल मैं पहले बता चुका हूँ 2022 का जो इंटरनेशनल आईसीसी का क्रिकेट इवेंट था men's under 19 world cup winning team का एक हिस्सा थे, कैप्टन थे उसके, और रणजी ट्रॉफी में इन्होंने शुरुआत की थी 2021-22 में, ये भी आप याद रख सकते हो, लेकिन जश दुल नाम जो है वो आपने जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, कौन सी कंपनी जो है उसको अवार्ड दिया गया है दो कैटेगरीज के अंदर। आरबीआई का जो पहला ग्लोबल हैकथन था जिसका नाम था हार्बिंगर 2021। तो इसमें आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आरबीआई का पहला हैकथन जो ग्लोबल हैकथन था वो खत्म हो चुका है, उसमें विनर्स जो है वो अनाउंस कर दिए गए हैं। दो कैटेगरीज के अंदर एक ही कंपनी जीती है और उस कंपनी का नाम है टोन टैग। तो आंसर क्या होगा, बी होगा। टोन टैग जो है वो एक नाफा इनोवेशन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, उसकी आप कह सकते हो सब्सिडरी कंपनी है। इन्होंने दो कैटेगरी के अंदर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की फर्स्ट ग्लोबल हैकथन हार्बिंगर 2021 को जीत लिया है। और टोन टैग का जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु कर्नाटका में है और ये वॉइस बेस्ड कॉमर्स और पेमेंट सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है ये कंपनी। और इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हार्बिंगर 2021 क्या था। नवंबर 2021 में आरबीआई ने अपनी ग्लोबल हैकथन लॉन्च की थी हार्बिंगर 2021, ताकि हम जो हैं वो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन जो बहुत ही अच्छे से कर सकें, नए कोई आइडियाज़ जो हैं वो अलग-अलग लोग जो हैं वो लेके आएँ, ताकि डिजिटल पेमेंट्स को हम बेहतर बना सकें और सिक्योर बना सकें। तो इसके लिए बहुत से लाइक ऑफर्स आए आरबीआई के इस हैकथन के अंदर। लगभग तीन प्रपोजल जो हैं वो आए इंडिया से और लगभग 22 कंट्री से, जिसमें यूएसए है, इसराइल है, स्वीडन है, सिंगापुर है, ये सारी कंट्री से प्रपोजल आए। लेकिन एक ही मकसद था कि उन एंटरप्रेन्योर्स को, उन बिजनेसमैन को आगे लेके जाना है जो कि इनोवेटिव आइडियाज़ लेके आएंगे, इनोवेटिव प्रोडक्ट्स लेके आएंगे, ताकि हम डिजिटल पेमेंट्स को स्मार्ट और सिक्योर बना सकें। तो इसमें कुछ और भी कंपनीज ने अवार्ड जीते हैं, लाइक दो अलग-अलग कैटेगरी के अंदर दो इंडियन कंपनीज और आई हैं। एक तो नैप आईडी साइबर सेक प्राइवेट लिमिटेड आई है, एक ट्रस्ट चेकर ने भी जो है वो अवार्ड जीता है। लेकिन ना दो कैटेगरी के अंदर एक ही कंपनी ने अवार्ड जीता है, वो कंपनी है टोन टैग। तो इस तरह की हैकथन आरबीआई करेगा तो इसका फायदा ये होगा कि डिजिटल पेमेंट्स और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएंगी और सिक्योर होंगी और फास्ट होंगी और कस्टमर के एक्सपीरियंस को भी इंप्रूव करेंगे और कस्टमर की प्रोटेक्शन को भी जो है वो हम क्या करेंगे, इंप्रूव करेंगे। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। इंडिया का पहला और एशिया का largest international liquid mirror telescope जो है वो कहाँ पे स्टार्ट किया गया, मतलब कहाँ पे वो लॉन्च किया गया, कहाँ पे उसका उद्घाटन किया गया है। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इंडिया का तो पहला है दोस्तों, एशिया का largest international liquid mirror telescope है और ये किया गया है उत्तराखंड में उद्घाटन। तो आंसर होगा सी होगा। तो इंडिया का पहला और एशिया का largest international liquid mirror telescope, जिसको आप ILMT टी भी कह सकते हैं। ये देख सकते हो आप, ये है दोस्तों वो टेलीस्कोप और ये उत्तराखंड का जो देवस्थल हिल है वहाँ पे इसका उद्घाटन जो है वो किया गया है। तो ये 2450 मीटर एल्टीट्यूड पे जो देवस्थल ऑब्जर्वेटरी कैंपस स्थित है Aryabhatta research institute of observational science का, वहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया। और इसका मेन मकसद यही रहेगा कि जो सुपरनोवाज हैं, जो ग्रेविटेशनल लेंसेज हैं, जो स्पेस के अंदर कुछ डेब्रीज पड़ी हुई हैं, कोई आ, ऐसा सामान पड़ा हुआ है उसके ऊपर नज़र रखनी है, कोई एस्ट्रॉइड्स हैं, कोई पत्थर है जो टकराने वाला है, उनकी फ़ोटो जो है वो ये टेलीस्कोप खींच सकता है और इस टेलीस्कोप से हम उसके ऊपर निगाह रख सकते हैं। और इसने पहली इमेज जो है वो अपनी कैप्चर कर ली है, उसमें कुछ स्टार्स और गैलेक्सीज की फ़ोटो जो है वो सामने आई है, जो कि लगभग आप कह सकते हो 45 मिलियन लाइट ईयर्स जो है वो धरती से दूर है। और इसमें लिक्विड मिरर कह रहे हैं हम, लिक्विड इसमें यूज़ किया गया दोस्तों मरकरी का, जो कि एक रिफ्लेक्टिव लिक्विड है। आप कह सकते हो ये रिफ्लेक्टिव लिक्विड जो है इस टेलीस्कोप के सरफेस पे जो है वो डाला गया है और इसको जो है वो प्रोटेक्ट किया गया है हवा से। ये थिन लेयर जो है वो ये इसके ऊपर बनाई गई, एक थिन फिल्म जो है वो इसके ऊपर बनाई गई, लेकिन लिक्विड इसमें मरकरी यूज़ किया गया है। तो आपने याद रखना है ये टेलीस्कोप जो है वो उत्तराखंड में लॉन्च किया गया है और कहाँ पे, Aryabhatta research institute of observational science का, मतलब जिसको हम एरिस कहते हैं। और एरिस जो है वो इंडिया का लीडिंग रिसर्च इंस्टीट्यूशन है, जो कि एस्ट्रोनॉमी में, एस्ट्रोफिजिक्स में और एटमॉस्फेरिक साइंस में आगे जाता है। और इसका स्थान जो है वो कहाँ पे है, नैनीताल के अंदर है, उत्तराखंड में, और इसकी स्थापना 2004 में की गई थी। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। पद्मश्री अवार्डी श्री पंडित भजन सपोरी जी का देहांत हो गया है, वो किस वादक को बजाते थे? तो आपने बहुत ही सिंपली इस पिक्चर को देख लेना, अगर आपको पता है कि ये पिक्चर किससे संबंधित है तो आंसर क्लियर है, ये संतूर है दोस्तों। संतूर के मास्टर थे और इनका नाम था पंडित भजन सपोरी जी। कौन सी स्टेट्स या यूनियन टेरिटरी से बिलोंग करते हैं? जम्मू एंड कश्मीर से, क्योंकि सपोरी जो जगह है वो कहाँ पे स्थित है? जम्मू एंड कश्मीर में। आप चेहरा देख सकते हैं भजन सपोरी जी का, इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। कश्मीर वैली में ये जगह है सपोरी, तो वहाँ पर इनका जन्म 1948 में हुआ था। फिर ये सूफियाना घराना से बिलोंग करते हैं, इंडियन क्लासिकल म्यूजिक से, और ये अपनी विरासत को आगे लेके गए। इनको संत ऑफ संतूर भी कहा जाता है, किंग ऑफ स्ट्रिंग्स भी कहा जाता है, क्योंकि अपने इस इंस्ट्रूमेंट के अंदर ये मास्टर थे। इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है 2004 में। संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड भी दिया जा चुका है 1992 में। इवन जम्मू कश्मीर सरकार की तरफ से भी Jammu Kashmir state life time achievement award इनको दिया जा चुका है। और दोस्तों इवन पोस्टल जो हमारा डिपार्टमेंट है उन्होंने पाँच रुपए की एक स्टैंप जो है वो भजन सपोरी के ऑनर में रिलीज़ की थी 2011 में। वो स्पेशली इनको ट्रिब्यूट था कि किस तरह से इन्होंने आर्ट एंड कल्चर के क्षेत्र में अपने घराने को आगे बढ़ाया है। ये ग्रेट ग्रैंडसन है पंडित शंकर पंडित जी के, जो कि जिन्होंने सूफी बाज नाम से स्टाइल को पॉपुलर किया था संतूर के थ्रू। और संतूर सपोरी जी जो हैं इन्होंने कई छः हज़ार गानों में जो है वो आप कह सकते हो म्यूज़िक दिया है। हर ऑलमोस्ट एक इंडियन लैंग्वेज के अंदर इन्होंने अपना जो है वो म्यूज़िक दिया है, चाहे वो Hindi हो, कश्मीरी हो, डोगरी हो, उर्दू हो, सिंधी हो, पर्शियन हो, अरेबिक हो, सारी लैंग्वेजेस में इन्होंने म्यूज़िक जो है वो दिया है। और 6000 गाने मतलब ये बहुत बड़ी बात है। तो आपने नाम याद रखना है भजन सोपोरी जी, और सोपोरी से याद रखना है कि कौन सी जगह से बिलोंग करते हैं, कश्मीर वैली जम्मू कश्मीर से बिलोंग करते हैं, और कौन सा वादक बजाते थे, संतूर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। यूनाइटेड नेशन ने टर्की का ऑफिशियल नाम जो है वो चेंज कर दिया। पहले हम तुर्की बोल देते थे, टर्की बोल देते थे, लेकिन अब ऑफिशियली जो है वो इसका नाम क्या होगा, तुर्की होगा दोस्तों। तो आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। तो यूनाइटेड नेशन ने ये अप्रूव कर लिया है कि हम जो रिपब्लिक ऑफ टर्की है उसका नाम जो है वो तुर्की होगा, क्योंकि ये गवर्नमेंट ऑफ टर्की की तरफ से रिक्वेस्ट जो है वो की गई थी, क्योंकि इनका नाम जो है वो पहले तुर्की ही होता था, बाद में फॉरेन नाम जो है वो अलग अलग लैंग्वेज में पड़े, जिसके कारण इनको तुर्की या टर्की के नाम से जानने लगे। तो इनको इस नाम से बोला जाएगा तुर्किए, और तुर्की जो है वो सारी की सारी फॉरेन लैंग्वेजेस में बोला जाएगा, और अब ऑफिशियल नेम होगा रिपब्लिक ऑफ तुर्किए, क्योंकि ये टर्की वर्ड जो है वो फोर्टीन सेंचुरी में सामने आया था, जो कि एक लैटिन वर्ड से लिया गया जिसका नाम है तुर्किया या तुर्किया, जो कि लैंड ऑफ तुर्क के नाम से जाना जाता है। लेकिन इस लैटिन नाम को अलग अलग कंट्री के अंदर अलग अलग नाम से जाना गया। जैसे तुर्की तो तुर्किश में कहा जाता है, टर्की जो है वो इंग्लिश में कहा जाता है, तुर्केई जो है वो जर्मन के अंदर या टर्की इन फ्रेंच के अंदर कहा जाता है। लेकिन जब 1923 में टर्की आज़ाद हुआ था ऑटोमन एम्पायर से, तो आप कह सकते हो तब तुर्की के नाम से ही इसको जाना जाता था। और इवन कई फॉरेनर्स जो हैं इन्होंने इनका नाम जो है वो टर्की के नाम से जाना, जिसके बाद जो है वो अलग अलग कंट्री में इसको टर्की के नाम से जाना गया, लेकिन अब दोबारा से इसका नाम जो है वो तुर्की कर दिया गया है। और तुर्की की जो कैपिटल है वो कौन सी रहेगी, अंकारा रहेगी, याद रखना है। और इसकी जो आ, आप कह सकते हो करेंसी है वो है टर्किश लीरा। कौन सी, टर्किश लीरा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। एचडीएफसी ने कौन सी कंपनी के साथ टाई अप किया है ताकि उनके लेंडिंग बिजनेस को डिजिटल ट्रांसफॉर्म किया जा सके? मतलब जो सर्विसेज हैं डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की वो ये कंपनी प्रोवाइड करेगी। सिर्फ स्टैटिक क्वेश्चन है, असेंचर कंपनी प्रोवाइड करेगी, और ये सिर्फ बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए हम इस क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं। तो याद रखना है, housing development and finance corporation ने असेंचर के साथ टाई अप किया है ताकि लेंडिंग बिजनेस को और बेहतर किया जा सके, मशीन लर्निंग टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सके, क्लाउड टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम लेंडिंग बिजनेस को और बेहतर कर सकें। तो इस पार्टनरशिप के तहत एचडीएफसी जो है वो machine learning, automation technology, advance analytics का यूज़ करेगा ताकि कस्टमर के एक्सपीरियंस को और बेहतर किया जा सके और पेपरलेस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सके। तो इससे क्या होगा, कस्टमर ऑनबोर्डिंग प्रोसेस आसान हो जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जुड़ेंगे। होम लोन एप्लीकेशन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक समय पे देखी जा सकती हैं, ज़्यादा लोगों को लोन मिल सकता है, ज़्यादा सर्विसेज जो है वो लोगों को प्रोवाइड की जा सकती हैं एक ही समय पे और किसी भी जगह पे। तो ये असेंचर कंपनी जो है वो एचडीएफसी को और बेहतर बनाएगी, उसको और डिजिटल ट्रांसफॉर्म करेगी, खास करके लेंडिंग बिजनेस को।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर जनरल हैं उनका टाइम पीरियड दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। क्या आपको पता है कि director general sports authority of India के कौन है? तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, तो आंसर इसका होगा संदीप प्रधान जी। तो ए आंसर है दोस्तों, इसका नाम याद रखना है। अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ द जो कैबिनेट है उन्होंने टेन्योर जो है वो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर जनरल है उनका दो साल का बढ़ा दिया है। अब ये 30 सितंबर 2024 को क्या होंगे, रिटायर होंगे। इवन दो साल से भी ज़्यादा इनका टाइम पीरियड बढ़ा दिया गया। और आप यहाँ पे देख सकते हैं संदीप प्रधान का चेहरा। ये पेशे से एक आईआरएस ऑफिसर हैं, इंडियन रेवेन्यू सर्विस के ऑफिसर हैं, 1990 बैच के। वैसे इन्होंने 6 जुलाई को रिटायर होना था, लेकिन अब दो साल से ज़्यादा की एक्सटेंशन इनको मिल चुकी है। पहली बार इनको 2019 में अपॉइंट किया गया था, तब नीलम कपूर जो हैं वो होती थी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की हेड, लेकिन अब इनको हटा के संदीप प्रधान को लगाया गया था 2019 में। और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में याद रखना, इसकी स्थापना 1984 में की गई थी। लेकिन दोस्तों बाकी अपॉइंटमेंट्स भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एस इकबाल सिंह का नाम देख रहे हो, इनको चेयरमैन बनाया गया है recently national commission for minorities का। मनोज सोनी का नाम देख रहे हो, इनको चेयरमैन बनाया गया है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का। और विकास कुमार को देख रहे हो, इनको मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया डीएमआरसी का, दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन का। तो ये सारी अपॉइंटमेंट्स आपने याद रखनी है। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। ये क्वेश्चन हम करेंगे पिक्चर से। पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन ने जो है वो 300 मिलियन यूरो के ग्रीन बॉन्ड्स जो है वो इशू किए हैं लग्जमबर्ग ग्रीन एक्सचेंज के, मतलब लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज के अंदर इन्होंने 300 मिलियन यूरो के ये ग्रीन बॉन्ड्स इशू किए हैं। लेकिन मेरे ख्याल से सारे बच्चों को पता होगा कि ग्रीन बॉन्ड्स क्या होते हैं। वो बॉन्ड जो आप खरीदोगे लेकिन उसका पैसा जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स में लगाया जाएगा, एनवायरनमेंट को साफ करने में लगाया जाएगा, लेकिन इसमें खास करके सोलर और विंड एनर्जी जनरेशन के ऊपर काम किया जाएगा। और इन बॉन्ड्स की जो मैच्योरिटी है वो सात साल की है। और ये power finance corporation government of India का सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है और इन्होंने 300 मिलियन यूरो के ये ग्रीन बॉन्ड इशू किया। आपने अमाउंट याद रखने हैं, एग्जामिनर आपसे अमाउंट जो है वो पूछ सकता है। और साथ ही ये ग्रीन बॉन्ड जो है वो एक तरह से एसबीआई ने जैसे इशू किए थे बिल्कुल वैसे ही हैं। एसबीआई ने नवंबर 2021 में 650 मिलियन यूएसडी के, नॉट यूरो के, यूएसडी मतलब 650 मिलियन डॉलर के ग्रीन बॉन्ड जो है वो इशू किए थे। और इस तरह के bond already India's international exchange में लिस्टेड हैं। और लग्जम स्टॉक जो एक्सचेंज है पूरी की पूरी, जो लग्जमबर्ग ग्रीन एक्सचेंज आप कह सकते हो, ये जानी जाती है सस्टेनेबल सिक्योरिटीज़ के लिए। इसकी स्थापना 2016 में की गई थी और इसका मेन मकसद यही था कि हमने इस तरह के बॉन्ड्स, इस तरह की इन्वेस्टमेंट के ऊपर काम करना है ताकि इन्वायरमेंट को भी हम अच्छा कर सकें, इन्वायरमेंट फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट या क्लाइमेट फ्रेंडली इन्वेस्टमेंट के ऊपर फोकस कर सकें। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन आप पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के बारे में यहाँ पे याद रखेंगे। इसके चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो रविंदर सिंह ढिल्लन हैं, रविंदर सिंह ढिल्लन। और इसकी स्थापना 1986 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, न्यू दिल्ली में।
अगला आते हैं, गवर्नमेंट ने नई गाइडलाइंस जो हैं वो पेश की हैं micro small and medium enterprises के लिए, लेकिन सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न और सिक्किम एरिया के लिए, और उसमें सरकार जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करेगी। और ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है दोस्तों प्रमोशन ऑफ एमएसएमईज के लिए। ये स्पेशली याद रखना है नॉर्थ ईस्टर्न और सिक्किम स्टेट के लिए है, ताकि फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो दी जा सके एमएसएमईज को, ताकि कैपेसिटी बिल्डिंग का काम किया जा सके। और ये रिकमेंडेशन भी है फाइनेंस कमीशन की, जो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन है, जिसकी रिकमेंडेशन 2021, 22 और 25, 26 के अंदर लागू की जाएगी। तो उसके अंदर हम मैक्सिमम टू मैक्सिमम एमएसएमई जो है वो नॉर्थ ईस्ट के अंदर स्टार्ट कर सकें। और आपने याद रखना है यूनियन मिनिस्टर एमएसएमई कौन है, नारायण राणे जी हैं, जो कि राज्यसभा के मेंबर हैं, कहाँ से, महाराष्ट्र से। इसी के साथ आते हैं अगला सेक्शन जो कि है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन। लेकिन वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन करें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इसमें क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पिक्चर से है दोस्तों। C dot centre for development of telematics ने एक एग्रीमेंट साइन किया है दो कंपनीज के साथ, एक है वीवीडीएन टेक्नोलॉजी, एक है वाईसिग नेटवर्क्स, और दोनों के साथ ये एग्रीमेंट इसलिए किया है ताकि 5G टेक्नोलॉजी को हम इंप्रूव कर सकें, 5G सोल्यूशन जो है वो प्रोवाइड कर सकें, उसके प्रोडक्ट्स जो है वो निकाल सकें। तो इसका मेन मकसद यही है कि इंडिया जो है वो आत्मनिर्भर बन सके टेलीकॉम इंडस्ट्री के अंदर। और इस कोलेब्रेशन का ये भी मतलब है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंडिया के अंदर बढ़ा सकें, स्पेशली कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो कि डिज़ाइन कर सकें, डेवलप कर सकें, मैन्युफैक्चर कर सकें, जो कि 5G प्रोडक्ट्स के बेसिस पे होंगे और 5G सॉल्यूशंस हम प्रोवाइड कर सकें। क्योंकि 5G अभी इंडिया में स्टार्ट नहीं हुआ, इसकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट चल रही है, उसके अभी डेमो फेजेस चल रहे हैं, तो उसी के ऊपर जो है वो काम किया जा रहा है और ये तीनों कंपनीज या तीनों ऑर्गेनाइजेशंस मिलकर ऐसा करेंगी। तो आप कह सकते हो कि इस तरह का टेक्निक बनाना है जो कि लाइक इंडिया अपने बेसिस पे 5G टेक्नोलॉजी को इंप्रूव कर सके, हम बाहर से अडॉप्ट ना करें। क्योंकि बहुत सी कंपनीज इंडिया में आती हैं, हम उनको मना कर देते हैं कि आप 5G टेस्टिंग नहीं कर सकते, जैसे हुआवे कंपनी है उसको हमने टेस्टिंग के लिए मना कर दिया था। तो इंडिया आत्मनिर्भर बन रहा है, हम अपने बेसिस पे चीज़ों को बना रहे हैं ताकि इंडिजीनियसली चीज़ें बना के हम खुद बना के उसको स्टार्ट कर सकें और बाहर भी एक्सपोर्ट कर सकें। इसी के साथ आते हैं अगला section, one liner important point, जिसमें पहला पॉइंट है कि ministry of health and family welfare ने से दो महीने का हर घर दस्तक कैंपेन 2.0 जो है वो लॉन्च किया है। ये एक जून को स्टार्ट हो गया दोस्तों, इकतीस जुलाई को ये ख़त्म किया जाएगा। और इस कैंपेन का मेन मकसद यही है कि कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीनेशन है वो की जा सके, हर एज ग्रुप को कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन जो है वो प्रोवाइड की जा सके हर स्टेट में और यूनियन टेरिटरी में। और इसमें फर्स्ट डोज, सेकंड डोज और जो लास्ट डोज जिसको हम प्रिकॉशन डोज कहते हैं वो सारे लोगों को घर घर जाके जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। इसलिए इस कैंपेन का नाम है हर घर दस्तक कैंपेन 2.0। एसबीआई ने इंडिया का इकोनॉमिक ग्रोथ फोरकास्ट जो है वो थोड़ा सा रिवाइज कर दिया, 7.5% कर दिया है। पहले 7.3% किया था, लेकिन twenty twenty basis point twenty basis point जो है वो इन्होंने इंप्रूव कर दिया है, ये एसबीआई की तरफ से कहा गया है। तो 2022-23 के लिए according to SBI India grow करेगा 7.5%।
इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जश दुल को स्टेट आइकन अपॉइंट किया है national capital territory of Delhi. हम ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। एनटीपीसी ने बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी 2022 रिलीज की है। याद रख सकते हो एनटीपीसी ऐसी पहली कंपनी है जिसने अपनी बायोडाइवर्सिटी पॉलिसी जो है वो लॉन्च की थी 2018 में, लेकिन 2022 की अब पॉलिसी आई है। इसमें उन्होंने बताया है कि किस तरह से इकोसिस्टम को हमने बचाना है, इन्वायरमेंट को बचाना है। एनटीपीसी का मेन एम यही है कि बायोडाइवर्सिटी जितने भी उनके प्लांट्स हैं, जितने भी उनके एरियाज़ हैं, उसमें किस तरह से हम बायोडाइवर्सिटी को बचा के रख सकते हैं, किस तरह से हमारे बिजनेस से या हमारे काम से बायोडाइवर्सिटी को लॉस ना हो, उसको हमने बचा के रखना है। टाटा मोटर्स ने एक एग्रीमेंट साइन किया है ताकि वो फोर्ड इंडिया का एक प्लांट जो गुजरात में है, सनंद प्लांट, उसको अक्वायर कर सके। तो टाटा पैसेंजर इलेक्ट्रिक मोबिलिटी जो कि टाटा मोटर्स की एक सब्सिडरी है, उन्होंने ये एग्रीमेंट गुजरात गवर्नमेंट के साथ किया है कि हम सनंद प्लांट को ओवरटेक करेंगे जो कि फोर्ड इंडिया का है। सिर्फ इस न्यूज़ को रीड कर सकते हैं। वर्ल्ड बाईसाइकिल डे जो है वो 3 जून को मनाया गया। तो इसका दोस्तों मेन मकसद यही है कि सोशल लेवल पे, इकोनॉमिक लेवल पे और इन्वायरमेंट लेवल पे साइकिलिंग के क्या बेनिफिट्स हैं वो लोगों को बताए जा सकें। और ख़ास करके साइकिलिंग एक ऐसी यूनिक चीज़ है और ऐसी ड्यूरेबल चीज़ है जिसके अकॉर्डिंग जो है वो आप इन्वायरमेंट को साफ रख सकते हो और एक बहुत ही अच्छा मीडियम है ट्रांसपोर्टेशन का, तो इसको यूज़ कर सकते हैं। और ख़ास करके इंडिया में हम इसको बहुत अच्छे से यूज़ नहीं करते, फॉरेन कंट्री में बहुत से लोग साइकिलिंग का बेहतरीन तरीके से यूज़ करते हैं ताकि इन्वायरमेंट साफ जो है वो रखा जा सके। और यूनाइटेड नेशन की तरफ से सबसे पहली बार वर्ल्ड बाईसाइकिल डे जो है वो 2018 में मनाया गया था 3 जून को। इसी के साथ आते हैं question of the day. Question of the day क्या है? Who was awarded with the prestigious O Henry award? O Henry award से किसको रिसेंटली सम्मानित किया गया? current affairs का क्वेश्चन है, आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर अपना आंसर बताना है। तो दोस्तों इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और साथ में वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। हमें फॉलो कर लें टेलीग्राम के ऊपर, आप हमें फॉलो कर सकते हैं, आप हमें जो है वो लिंक्डइन पे फॉलो कर सकते हैं, स्नैपचैट पे फॉलो कर सकते हैं, आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।